विवेग अगनी होतरी निर्देशित फिल्म दा कश्मीर फाइल्स आज 11 मार्च को सिनेमा घरों में रिलीज हो चुकी है इस फिल्म को देखने के बाद एक महिला दर्शक इतनी जादा भावोक हो गई कि वो बिलग बिलग कर फिल्म के डिरेक्टर और काज दर्शन कुमार को गले लगा कर सब के सामने ही रो पड़ी फिल्म एक सची तरासदी पर आधारित है जो साल 1990 में कश्मीर घाटी में कश्मीरी पंडितों की दुर्जशा को दिखाती है हालात ये थे कि आतंकियों की वज़ा से ये पंडित अपने घरों से भागने के लिए मजबूर हो गए थे ऐसा लग रहा है कि ये महिला उस तरासदी की गवा और पीडित रह चुकी है जो फिल्म देखने के बाद अपने आसों पर कंट्रोल नहीं रख सकी फिल्म में कश्मीरी पंडितों की दुर्जशा और दुख को देखकर वो पुरानी यादों में डूब गई और जोड़ जोड़ से रोने लगी वो महिला भी लगते वे डिरेक्टर की तारीफ कर रही है और कहती है कि ये आपके बगएर कोई और नहीं कर सकता था वो कहती नजर आ रही है कि जो फिल्म में दिखाया गया है उसे हमने जेला है इसके बाद वो एक्टर दर्शन कुमार को गले लगा कर रोती है और उनके परफॉर्मस की तारीफ करते वे उनसे आगे बढ़ने की बात करती नजर आती है इस दोरान विवेक और दर्शन उनने संभालने की भी कोशिश करते नजर आते हैं इस वीडियो पर सोशल वीडिया यूजर्स भी जम कर इमोशनल हो रहे हैं वो फिल्म की सफलता की शुप कामनाय देते वे फिल्म क्रू की तारीफ कर रहे हैं देश और दुनिया की हर अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें